एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म यानी कि एडीआर के चुनावी हलफनामे के विश्लेषण से स्पष्ट हुआ है कि देश में 29 वर्तमान मुख्यमंत्री करोड़पति हैं। इनमें से आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगमोहन रेड्डी की संपत्ति सबसे अधिक 510 करोड़ रुपए है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee की संपत्ति सबसे कम 15 लाख रुपए है, जबकि केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल के पास एक करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति है। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की संपत्ति तीन करोड़ रुपए से अधिक की है। एडीआर और इलेक्शन वॉच के अनुसार वे वर्तमान 30 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों के चुनावी हलफनामे का विश्लेषण करने के बाद इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं। इनमें 28 राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों दिल्ली एवं पुडुचेरी के मुख्यमंत्री भी शामिल हैं। इनमें जिन 30 मुख्यमंत्रियों के चुनावी हलफनामे का विश्लेषण किया गया है, उनमें 29 यानी कि संतानवे प्रतिशत करोड़पति हैं और इनकी औसत संपत्ति तैंतीस दशमलव नौ छह करोड़ है। इनमें से तेरह ने हलफनामे में गंभीर आपराधिक मामले होने की सूचना दी है। इनमें हत्या, हत्या का प्रयास, अपहरण आदि शामिल है। इन मुख्यमंत्रियों में आंध्र प्रदेश के CM की संपत्ति 510 करोड़ रुपए है। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री की एक करोड़ रुपए और उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक की अगर बात करें तो इनके पास तिरसठ करोड़ रुपए की संपत्ति है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और दिल्ली के CM अरविंद केजरीवाल की संपत्ति तीन करोड़ रुपए से अधिक बताई जा रही है। बता दें कि एडीआर के रिपोर्ट के अनुसार तेरह मुख्यमंत्रियों ने हलफनामे में गंभीर आपराधिक मामले होने की सूचना दी है। साथ ही आपको बता दें कि 40 करोड़ रुपए है 29 राज्यों के मुख्यमंत्रियों की औसत संपत्ति की अगर बात की जाए तो ऐसे में जो Mamata Banerjee हैं वो काफी कम संपत्ति है उनके पास, ऐसा कहा जा रहा है। एडीआर के अनुसार अगर देखें तो एडीआर के अनुसार कहना है कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee की संपत्ति सबसे कम यानी कि 15 लाख रुपए है। अगर केरल के मुख्यमंत्री की बात करें और हरियाणा के मुख्यमंत्री की बात करें तो इनके पास भी एक करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति बताई जा रही है। और ऐसे में जो चर्चा है, अगर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बात करें और दिल्ली के CM अरविंद केजरीवाल की बात करें तो इन दोनों के पास ही तीन करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति आंकी गई है।